नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे चेहरे के जो काले धब्बे होते हैं उसको दूर करने वाली दवाई के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो खासकर आपको हेल्प करती है चेहरे के काले धब्बों को दूर करने में, साथ ही साथ जो ब्लैक हेड्स हो जाते हैं और उनके कारण भी कई बार जो ब्लैक स्पॉट बन जाते हैं उसको ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन आपको हेल्प करती है। उसके अलावा जो डार्क स्किन हो जाती है, एक्ने या फिर पिंपल्स हो जाते हैं, तो उसके लिए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिकेशन है उसकी हम बात करेंगे जिसका नाम है वाइब क्लियर लोशन। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं डिटेल में वाइब क्लियर लोशन के बारे में। तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है और उनके यूज़ के बारे में सीखना है तो आप सीख सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं वाइब क्लियर एक्ने लोशन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जो अलग-अलग स्किन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो एस बी एल प्राइवेट लिमिटेड जो उसका मैन्युफैक्चर है और ये एक होम्योपैथिक मेडिकेशन है और एस बी एल के हेडक्वार्टर्स की हम बात करें तो वो दिल्ली में है। तो यहाँ पे आप उसका लेबल अच्छे से देख सकते हैं कि लेबल में प्रॉपर, अ, यहाँ पे मैन्युफैक्चर की आप डिटेल देख सकते हैं, अ, अच्छे से। उसके अलावा, अ, प्राइस डिटेल यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। उसके साथ मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट वगैरह भी वहाँ पे प्रॉपर प्रिंटेड है। फिर खास स्टोरेज कंडीशन है कि आपको कूल एंड डार्क प्लेस पे उसको अच्छे से स्टोर करना होता है। इस तरह से डार्क बॉटल में ये लोशन जो है वो अवेलेबल होता है। तो, अ, ये लोशन के बारे में आपको बता दूं कि उसका कंटेंट क्या है, कौन से इंग्रेडिएंट उसके अंदर प्रेजेंट है। तो बेलिस पेरेनिस करके उसके अंदर एक इंग्रेडिएंट प्रेजेंट है। सेकंड आप देखो तो, अ, इचिनासे एंगुस्टिफोलिया एक सेकंड इंग्रेडिएंट है उसके अंदर कि जो एक हर्बल, अ, कंटेंट हम कह सकते हैं। फिर बर्बेरिस एक्विफोलियम भी प्रेजेंट है और लेडम, अ, पेलुस्ट्रे करके ऐसे चार मेन इंग्रेडिएंट जो है वो ये लोशन के अंदर प्रेजेंट है। तो यहाँ पे उसका कंपोजिशन भी आप प्रिंट देख सकते हैं कि जो, अ, लेबलिंग में अच्छे से पूरा कंपोजिशन भी यहाँ पे दिखाया गया है। तो, अ, ये मेडिकेशंस, अ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल 30 एम एल जितना ये लोशन जो है वो आपको मिलता है और डायरेक्टली जो है वो अफेक्टेड एरिया के ऊपर इसको लगाना रहता है। तो यहाँ पे लिखा है देखो कि एक्सेलेंट एंटीसेप्टिक प्रोडक्ट है ये, अ, साथों साथ क्लियर करता है एक्ने को कि जो एक्ने होता है, पिंपल्स होता है और उसके कारण क्या होता है कि चेहरे के ऊपर दाग धब्बे बन जाते हैं, चेहरे के ऊपर स्पॉट्स बन जाते हैं जिसको डार्क स्पॉट या फिर हम काले धब्बे कहते हैं कई बार, तो उसको भी ठीक करने में ये मेडिकेशन आपको मदद करती है। साथों साथ जो पिंपल्स बन जाते हैं, बॉयल्स, ब्लोचीज है, तो ये एक एंटी एक्ने लोशन के तौर पे जो है वो आपको मदद करता है। और साथ ही साथ चेहरे के जो काले धब्बे होते हैं उसको भी ठीक करने में मदद करता है। तो एक्ने वल्गारिस की ट्रीटमेंट में उसको आप यूज़ कर सकते हैं। फिर जो कॉमेडोन्स हो जाते हैं फेस के ऊपर, आपके गर्दन में, आपके बैक साइड पे, आपके हाथ के ऊपर, कहीं पे भी समझो कि जो कॉमेडोज जो बन जाते हैं कि एक टाइप के ऐसे पिंपल्स और खासकर उसके अंदर पस फॉर्मेशन भी होता है और कई बार लोगों को दर्द भी होता है और वो ठीक हो जाने के बाद वहाँ पे एक डार्क स्पॉट बना देते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए आप ये लोशन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। फिर फेस का जो कॉम्प्लेक्स है कि कई बार चेहरे पे दाग धब्बे पड़ जाते हैं कि स्किन इस तरह से है आपकी कि प्रॉपर एक कलर नहीं दिखता, कि कुछ एरिया काफ़ी डार्क होता है, कुछ पार्ट जो है वो लाइट होते हैं, तो ऐसे अनइवन कलर देखने को मिलता है स्किन का। तो ऐसे कंडीशन में एक क्लियर फेस कॉम्प्लेक्सेशन करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर डार्क स्पॉट है, ब्लैक स्पॉट है, ब्लैक हेड्स है फेस के ऊपर, तो उसके इलाज में भी यूज़ किए जाते हैं। तो स्पेशली डायग्राम्स में आप समझोगे तो अच्छे से पता चलेगा कि ये आप देखो किस तरह से ये डार्क स्पॉट या फिर चेहरे के ऊपर जो काले धब्बे बनते हैं, तो वहाँ पे ये लोशन डायरेक्टली आपको अप्लाई करना होता है। फिर इस तरह से आप देखो कि ये ब्लैक हेड्स आप देख सकते हैं और ये ब्लैक हेड्स जब निकल जाते हैं या फिर आप उसको निकालते हैं तो उसके कारण भी कई बार जो है वो स्किन के ऊपर जो है वो ब्लैक स्पॉट्स बन जाते हैं, वहाँ के स्किन का जो कलर होता है वो चेंज होता है। और कई बार ऐसी कंडीशन देखने को मिलती है कि एक साइड का फेस इस तरह से है और दूसरी साइड समझो कि अलग कलर है, या फिर स्किन जो है वो डार्क पड़ जाती है। कई बार की जो आपकी नॉर्मल स्किन कलर के कंपेयर में स्किन जो है वो डार्क पड़ जाती है, तो उसको एक सेम इक्वल कलर करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो आपको मदद करती है। उसके अलावा जो एक्नेस बन जाते हैं इस तरह से, पिंपल्स जो होते हैं और उसमें कई बार जो है वो पस फॉर्मेशन होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला है, यहाँ पे अंदर की ओर जो है वो पस भरा हुआ है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि पस भरा हुआ एक लंप तैयार होता है, तो वहाँ पे भी आप ये लोशन को जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, जिससे वो पिंपल्स भी चले जाते हैं और उनके दाग भी वहाँ पे नहीं रहते हैं। तो उसके डोज की हम बात करें तो दो बार आपको दिन में लगाना होता है, खासकर एक क्लीन कॉटन स्वैब आपको लेना होता है और चेहरे से आपको अच्छे से वॉश करके चेहरे को वहाँ पे जो है वो अप्लाई करना होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से ये कॉटन जो स्वैब है उसके ऊपर ये लोशन आपको लेना होता है और आप डायरेक्टली चेहरे के ऊपर उसको लगा सकते हैं और ये प्रोसेस जो है वो दिन में दो बार करनी होती है। अब जानते हैं ये मेडिकेशन के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ ऐसे कंडीशन की जहाँ पे किसी को इनमें से जो इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं उसकी एलर्जी है तो ही आपको कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, वरना इसकी कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं होती। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है अलग अलग दवाइयों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.